चलिए अगले कॉलर का सवाल ले लेते हैं, भुपेंद्र कुलकर्णी है महराष्ट से, इनके पास IDFC First Bank के 50 शेर है, 66 रुपे के भाव पर, तो निलेज जी, क्या करना चाहिए, इनको IDFC First Bank है, 50 शेर है इनके पास, क्या करें ये अब? अधिके 66, 68 इस पडिवलर जोन में हमने एक मेजर रेजिशन देखा था, उसके बाद लगातार काउंटर में गिरावट का दौर देख रहे हैं, लोग अपन, लोग अटम फॉमेशन भी बन रहे हैं, अब पिछले अगर दो से तीन मेने का स्ट्रक्चर देखे तो एक हर्डल है, और अधि लोवर साइड अगर हम देखे तो एक अच्छी बात यह है कि काउंटर एक बेस फॉमेशन की इंडिकेशन भी दे रहा है, 41 के आसपास का इक इमेडिएट सपोर्ट यहां पे निकल के आ रहा है, तो जो एक रेंज निकल के आ रही हो है, 40 से 55 की, और डे 55 के इमेडिये टार्गेट को ध्यान में रखकर आप इसे होल कर सकते हैं और गिराबट पर आप इसे आवरेज भी करने की सला निलेश्ट दे रहे हैं, चलिए अगला सवाल लेंगी, अशुक हसीजा जी हमारा साथ फोल लाइन पर जुड रहे हैं, अशुक नमस्कार, जरूर आ गया है, इनके पास IDFC First Bank के 12,000 शेयर हैं 23 रुपे के भाव पर, IDFC First Bank 23 की खरीद है, 46 पर शेयर ट्रेड कर रहा है, डवल हो गया है इनके भाव से, रोहित के क्या करना चाहिए IDFC First Bank, अलाकि आपने देखा है कि जो फ्रंट लाइनर है, जो दिग्ज बैंक है, उनके मुकाबले काफी ज़्यादा अंडर परफॉर्म किया है, और एक रेंज में हाल फिलाल ये भूमता रहा है, IDFC First Bank क्या इनको भी मुनाफ़ा वस्वली की सला देंगे आप? अभिशेक, यहाँ पर मैं करेंट लेवल पर मुनाफ़ा वस्वली के सला नहीं दूँगा, बट जो लेवल रहेगा मेरा जहाँ पर हम दोखो पूरुशन बूक करने रहेगी, वो रहेगा 40 रुपे का, तो मुझे लग रहे है कि 40 रुपे का इनको जो है ट्रेलिंग स्टॉ रुपे के उपर निकले, और फिर वहाँ से एक बड़ा मुँ आ सकता है, मुझे लग रहे है कि as of now, current level से जो इनका stop loss बन रहा है, वो 40 रुपे का रहेगा, तो इनको जो ट्रेलिंग stop loss रहेगा, वो अपना 40 रुपे का मेंटर करके, 40 जैसी कटे का निचे के साइड में, उन 40 रुपे के stop loss के अपने hold करने की सला रहेगी, 55 रुपे का मेरा पहला target रहेगा, आपनी शेक, ठीक है, 40 रुपे के stop loss से बने रहेए, पोजिशन को hold कीजिए, 55 रुपे तक जाने का दमखम है, IDFC First Bank में ये सला आपके लिए, आज चले एक लिए दर्शों को जोड़ेंगे, पहली बात हो ये है, लोग बाग ये नहीं देख रहे है, Vodafone थ्री मन्थ हाई पर जा रहा है, उसका पेइमेंट की प्राब्लम हो गई, उसने प्राइसे बढ़ा दिये, Vodafone की सबसे ज़ादा प्राब्लम हम करते थे, IDFC First, उसने अल्यड़ी प्रोविशनिंग में से 50 पर पहला टार्गिर ये 53 भी जा सकता है, बट इसमें यह याद रखिये, दो दिन की वालेटिलिटी है, मैं कह रहा हूँ, IDFC First, 31st December को 60 और 65 के बीच में होएगा, दूसरा बाए है, जो मुझे लगता है, आटो में सबसे अच्छा स्टॉक है, और उसने दिखा दिया, क्यूंकि उसको समी-कंडक्टर करी,